Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं Zenith Drugs Limited का जो आईपीओ आया है उसके बारे में। ये एक एसएमई आईपीओ है एंड हम लोग शुरुआत करेंगे इस कंपनी के बिजनेस से। देखिए यहाँ पे जो कंपनी का बिजनेस है वो बेसिकली तीन मेजर वर्टिकल्स के अंदर है। एक हो गया है यहाँ पे ओआरएस पाउडर्स। देखो ओआरएस पाउडर जो ओआरएस ब्रांड बेच रहा है वो सिप्ला का है, बट अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं जनरल ओआरएस पाउडर की तो वो कंपनी बनाती है। इसके अलावा कुछ ऑइंटमेंट्स हो गए एंड इसके अलावा कुछ क्रीम्स हो गए, यहाँ पे जो एंटी बैक्टीरियल क्रीम्स हो गई, एंटी इन्फ्लेमेटरी क्रीम्स हो गई, वो सारी चीजें कंपनी बनाती है। एंड साथ में लिक्विड ओरल्स का जो है इनका बिजनेस है। तो ये मेजर वर्टिकल्स है, बट आपके स्क्रीन पे और भी कंपोनेंट्स जो कंपनी के अंडर आते हैं वो आ रहे होंगे। देखिए यहाँ पे जो इनका पर्पस है वो जेनरिक मेडिसिन और ओवर द काउंटर मेडिसिन का है। Over the counter medicine generally हम लोग उनको कहते हैं जिनको लेने के लिए प्रिस्क्रिप्शन नहीं चाहिए होता। अब आपको अगर ओआरएस पाउडर चाहिए तो उसके लिए आपको प्रिस्क्रिप्शन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे किसी भी फार्मेसी पे जाएंगे तो आपको इजीली मिल जाएगा। देखिए सेल्स का डेटा हमारे पास बहुत ज्यादा अवेलेबल नहीं है, बट दो हज़ार बाईस से तेईस के पीरियड के अंदर जो जंप देखने को मिली हमें सेल्स के अंदर वो काफी ज्यादा हेल्दी नजर आ रही है। साथ ही में अगर हम लोग यहाँ पे पैट की बात करते हैं which is profit after tax, उसके अंदर भी हमें एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली, which is a very good point. Generally हम लोगों ने देखा है कि इस बिजनेस के अंदर एपीआई के अंदर एंड जितनी भी ये ओटीसी मेडिसिन आती है इनमें कंपनी अच्छा मार्जिन बना लेती है एंड सेम केस हमें यहाँ पे भी नजर आ रहा है। इस कंपनी का एक मेजर बिजनेस ड्राइव होता है यहाँ पे ट्रेडिंग करके, तो मतलब बी टू बी का कंपोनेंट जो है वो कंपैरेटिवली एक अच्छे एंड पर है। यहाँ पर सबसे मेन चीज कंपनी ने ये बताई है कि इन लोग को जो पैसा चाहिए वो चाहिए यहाँ पे एक नया सेटअप लगाने के लिए, एक नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी ये लोग यहाँ पे बेसिकली लगाना चाह रहे हैं। दूसरा चीज यहाँ पे बताया गया है कि जो उनके पास में ऑलरेडी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है उसको ये लोग अपग्रेड करवाना चाह रहे हैं एंड बाकी तो रीजंस काफी ज्यादा जेनरिक है जो कि वर्किंग कैपिटल और जनरल कॉपरेटिव पर्पस के हिसाब से, तो उन्हें इग्नोर कर सकते हैं, बट ये दो प्राइमरी रीजंस है। आईपीओ डेट्स की बात कर लेते हैं तो ये इशू बेसिकली नाइनटीन्थ ऑफ फेब को ओपन होने वाला है एंड बाकी भी जितने डिटेल्स हैं वो आपके स्क्रीन पर आ रहे होंगे। प्लीज नोट किए सारे डेट्स यहाँ पर टेंटेटिव हैं। साथ ही में आज का grey market premium and subscription data भी आपके स्क्रीन पर आ गया होगा। देखिए यहाँ पे ये जो इशू साइज है फोर्टी करोड़ का है, जिसके अंदर सारे का सारा जो है नया रेस किया जा रहा है, which is a very good thing. Second day subscription data यहाँ पर काफी ज्यादा मैटर करेगा, तो देखते हैं नंबर्स कैसे रहते हैं। But with that said, I hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा and I will see you guys in the next one.